हेलो एवरीवन, तो फिर से नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है और हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं एरर के नेक्स्ट पार्ट को, जिसमें हम लोग कुछ फार्मूलेज देखेंगे और साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किया जाएगा। तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत करने से पहले मैं आपको कुछ यहाँ बताना चाहता हूँ जो कि मैंने लास्ट वीडियो में नहीं बताया था, उसी पार्ट को मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। है क्या बात यह है कि अगर सपोज कीजिए कि आपने कोई फिजिकल क्वांटिटी क्यू को मेज़र की, ठीक है, कोई फिजिकल क्वांटिटी क्यू मेज़र करे, क्यू कुछ भी हो सकता है, लेंथ हो सकता है, वेट हो सकता है, डिस्टेंस हो सकता है, जो कि बराबर ही है लेंथ के। तो क्यू जो है उसको आपने मेज़र किया और उसमें आपने कुछ वैल्यू मिला, ठीक है, तो उस वैल्यू को, ट्रू वैल्यू को हम लोग क्यू मीन से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, जो ट्रू वैल्यू होता है उसको क्यू मीन से रिप्रेजेंट करते हैं। साथ ही साथ उसमें कुछ एरर भी कैलकुलेट किया जिसको कि आप लिखते हो डेल्टा क्यू, ठीक है, उसको आप मीन लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन हम लोग सिंपली उसको अवॉइड करते हैं। डेल्टा क्यू का मतलब ही होता है कि ऑन एवरेज एरर, ठीक है, डेल्टा क्यू का मतलब। तो यहाँ पर हम लोग उसको अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन चलिए इस बार तक हम लिखते हैं यहाँ पर। तो क्यू की जो वैल्यू है Q mean plus delta Q mean, plus नहीं, अभी मैंने कुछ साइन नहीं दिया है। अब होता क्या कि जब भी आपको कोई क्वांटिटी जिसको आपने मेजर किया उसको रिप्रेजेंट करना हो तो हम लोग कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। जो फर्स्ट टर्म होता है उसमें हम लोग ट्रू वैल्यू लिखते हैं और जो सेकेंड टर्म होता है उसमें हम लोग एरर लिखते हैं, ठीक है। और इसका मतलब ये होता है कि सपोज कीजिए क्यू जो एक्चुअल वैल्यू है वो सपोज कीजिए कि फाइव है, मैं सिंपल एग्जांपल सपोज कीजिए कि जो लेंथ है मैं क्यू को एज ए लेंथ ले रहा हूँ, तो जो एक्चुअल वैल्यू है आपका फाइव है और जो एरर आ गया है आपका डेल्टा क्यू मीन यह है जीरो पॉइंट वन। तो इससे कहने का मतलब हो गया, प्लस माइनस लगाने का मतलब ये बोलता है कि आपका जो वैल्यू आ रहा है, क्यू की जो वैल्यू आ रही है वो वैल्यू लाई करेगी फाइव से जीरो पॉइंट वन पहले एंड फाइव से जीरो पॉइंट वन बाद, क्योंकि आपने जो एरर कैलकुलेट की है, आपने जो एरर कैलकुलेट की है, जो एवरेज वैल्यू एरर का आ रहा है वो जीरो पॉइंट वन आ रहा है, ठीक है। तो आपका जो वैल्यू लाई करेगा वो फाइव से जीरो पॉइंट वन आगे और फाइव से जीरो पॉइंट वन पीछे की तरफ लाई करेगा, ठीक है। मतलब आपके जो मेजरमेंट्स हैं ऑन एवरेज इस रीजन में लाई करने वाले हैं। तो इसका मतलब यही होता है रिप्रेजेंट करने का, किसी वैल्यू को अगर हम लोग मेजरमेंट के फॉर्म में लिखते हैं, यूनिट डायमेंशन में लिखते हैं, तो उसको कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। आप फर्स्ट टर्म में उसका ट्रू वैल्यू दोगे और सेकेंड टर्म में जो है उसको आप लिखोगे उसका एरर, और उसके बीच में हम लोग प्लस माइनस साइन लगाते हैं। प्लस माइनस साइन लगाने का लॉजिक यही होता है कि वो जो वैल्यू लाई करेगा वो एक रीजन में लाई करेगा, वो जो वैल्यू लाई करेगा कहाँ लाई करेगा, वो एक रीजन में लाई करेगा। और रीजन क्या होगा, इस केस में मैंने बोला 4.9 से 5.1 के बीच में। तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे।
ठीक है। और आगे जो हम लोग कैलकुलेशन करने वाले हैं उसमें एक और बात होता है कि आगे जो हम लोग कैलकुलेशन करने वाले हैं उसमें हमेशा हम लोग का एम होता है रेंज कैलकुलेट करना। रेंज करने का मतलब मैक्सिमम एरर पॉसिबल कैलकुलेट करना, ठीक है। तो इस बात को अभी आप ध्यान रखिए, मैं धीरे धीरे आगे आपको समझाऊंगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हम लोग का यहाँ हम लोग फार्मूला शुरू करने वाले हैं, ठीक है। फार्मूला कुछ इस तरह से आपको काफ़ी सारे फार्मूले मिलेंगे। फर्स्ट फार्मूला जो इस तरह से है कि सपोज कीजिए कि कोई क्यू क्वांटिटी हो, वो दो क्वांटिटीज का समेशन हो, ठीक है। सपोज कीजिए कि ए और बी दोनों लेंथ हो। एक बात तो आपको ध्यान रखना है कि दोनों सेम टाइप के क्वांटिटी होते हैं, यहाँ पर क्वांटिटीज दो डिफरेंट को ऐड नहीं कर सकते हम लोग। तो ए और बी कोई दो वैल्यू है और उस दोनों को ऐड करने से आपको क्यू आ रहा है, और वो दोनों को ऐड करने से क्या आ रहा है आपका क्यू आ रहा है। अब ए को आपने मेजर किया होगा तो ए की जो वैल्यू लिखेगा आप कैसे लिखेगा, ए मीन। मैं बोल रहा हूँ बार बार कि मैं मीन को अवॉइड करने वाला हूँ क्योंकि लिखने में बहुत टाइम लगता है, ठीक है, और हम लोग उसको ज़्यादा दूर तक फॉलो नहीं करते हैं। Plus minus delta A mean, ठीक है। इसी तरीके से आपको जो बी की वैल्यू लिखी जाएगी वो लिखी जाएगी B mean plus minus delta B mean, ठीक है। मतलब ए की वैल्यू कुछ रेंज में लाई करेगी, बी की वैल्यू कुछ रेंज में लाई करेगी। तो आपसे पूछा गया है, एक बार ध्यान रखिए कि दोनों लास्ट वाले टर्म में वो एरर है। तो आपसे पूछा जाए कि जब आप क्यू को कैलकुलेट करेंगे जो कि ए और बी को ऐड करने से आपको मिल रहा है, तो क्यू की वैल्यू कितनी होगी। कहने का मतलब क्यू की एग्जैक्ट वैल्यू कितनी होगी, एग्जैक्ट कहने मतलब मेजर्ड वैल्यू कितनी आनी चाहिए, और साथ ही साथ क्यू में एरर कितनी आ सकती है। इसके कहने का मतलब ये हो गया। तो अगर आपको कैलकुलेट करना हो तो सपोज कीजिए क्यू की जो वैल्यू है, क्यू है वो तो हम लोग को मालूम ही है, और इसको हम लिख सकते हैं प्लस माइनस डेल्टा क्यू। जो फर्स्ट टर्म है वो आपका क्यू की वैल्यू रिप्रेजेंट करेगी और सेकेंड टर्म वो उसमें एरर रिप्रेजेंट करेगी। तो एरर आएगा क्यों? क्योंकि आपने ए में कुछ एरर मेजर किया होगा और बी में भी कुछ एरर मेजर किया होगा। तो चलिए ए बी की हम लोग वैल्यू पुट करते हैं, तो ए बी की वैल्यू हो जाएगी A plus minus delta A, ठीक है। बी की जो वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी B plus minus delta B. अब इसको हम लोग सॉल्व कर कर लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं Q plus minus delta Q is equal to A plus B, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, plus minus delta A plus delta B, ठीक है। मैं थोड़ा इसको सिंपल करने के फॉर्म में लगा हुआ हूँ, प्लस माइनस डेल्टा बी मतलब ये हुआ कि जो ए प्लस बी हो गया वो तो हम लोग जान रहे थे क्यू है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, और जो डेल्टा क्यू जो एरर इन क्यू आएगा वो आएगा plus minus delta A plus delta B. मतलब अगर दोनों के एरर को आप ऐड कर देते हैं तो क्यू में जो है वो एरर निकल जाएगा। मतलब आपको अगर फार्मूला पूछा जाए तो जो डेल्टा क्यू हम लोग को हर जगह एम यही है कि एरर निकालना है, हम लोग एरर निकालने की कोशिश करें तो डेल्टा क्यू अगर सिंपल में मैं रिप्रेजेंट करूँ तो डेल्टा क्यू जो होगा क्यू में एरर, उसको लिखेंगे हम लोग delta A plus delta B. मतलब आपको ए और बी के एरर को ऐड कर दीजिए, आपको निकल जाएगा क्यू में एरर, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग एक फर्स्ट फार्मूला हो गया आपका। चलिए आते हैं हम लोग सेकेंड फार्मूले में, थोड़ा सा तक हम लोग डेरिवेशन देख लेंगे, एक दो फार्मूले तक। चलिए ठीक है, तो चलिए हम लोग सेकेंड फार्मूले में आते हैं। तो सेकेंड फार्मूला लिखा हुआ कि if Q is equal to A minus B. तो चलिए ए और बी की तो वैल्यू हम लोग जान ही रहे हैं पिछले वाले की तरह है। तो फिर से मैं लिखूंगा Q plus minus delta Q will be equal to A plus minus delta A minus B plus minus delta B, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो हो जाएगा ए माइनस बी जो कि क्यू के बराबर है प्लस माइनस, देखिए आप साइन आपके पास काफ़ी सारे हैं, आपके पास साइन काफ़ी सारा है, इसको मैं एक और तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, रुकिए एक मिनट, इसको मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ प्लस आप सिंपली डेल्टा ए और डेल्टा बी को पुट कर दीजिए, तो ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। डेल्टा ए और देखिए अगर ये माइनस साइन अंदर जाएगा तो आप हो सकता है कि आप बोले कि सर प्लस माइनस मतलब माइनस प्लस, तो इसलिए माइनस प्लस ले रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे इसमें कैलकुलेशन में। अब ये है, ठीक है, तो ये जो फर्स्ट टर्म हो गया तो क्यू रिप्रेजेंट करने वाला है। हम लोग को ये पता है कि ये जो टर्म है वो रिप्रेजेंट करने वाला है डेल्टा क्यू, मतलब क्यू में एरर कितना होगा। अब देखिए यहाँ पर एक तरीके से कॉम्बिनेशन आप यूज करने के लिए फ्री है, आप डेल्टा ए का प्लस साइन और डेल्टा बी का माइनस साइन चूज कर सकते हो, आप डेल्टा ए का माइनस साइन डेल्टा बी का प्लस साइन चूज कर सकते हो, डेल्टा ए का माइनस साइन डेल्टा बी का माइनस साइन, डेल्टा ए का प्लस साइन डेल्टा बी का प्लस साइन। आप ध्यान सुनिएगा, तो आपके पास कॉम्बिनेशन काफ़ी सारे हैं, चार कॉम्बिनेशन है। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि जब भी हम लोग एरर का कैलकुलेशन करते हैं तो उस केस में हम लोग को कैलकुलेट करना होता है मैक्सिमम एरर। उस केस में हम लोग क्या कैलकुलेट करना होता है मैक्सिमम एरर, कि मतलब कि क्यू के कैलकुलेशन में कितना मैक्सिमम एरर आ सकता है, वो आप रेंज फाइंड आउट करने की कोशिश करते हो। जिस तरह से हम लोग ने यहाँ लिख रखा है कि अगर आपका फाइव है और अगर प्लस माइनस आप लिख रहे हो, कह रहे हो, इसका मतलब ये कि जो फाइव जो क्यू की वैल्यू है इस केस में वो लाई कहाँ से कहाँ करेगी, वो करेगी फोर पॉइंट नाइन से फाइव पॉइंट वन तक। मतलब ये आप एक रेंज दे रहे हो, आप क्या दे रहे हो, एक रेंज दे रहे हो। सेम बात आपका यहाँ भी है कि यहाँ भी अब जो आप क्यू कैलकुलेट करने जाइएगा तो आप एक रेंज लीजिएगा कि आपका क्यू का वैल्यू कहाँ से कहाँ के बीच में लाई करेगा। तो ये तो क्यू की एग्जैक्ट वैल्यू हो गई, लेकिन एरर के कारण जो है वो आगे पीछे कुछ होगा। तो मैक्सिमम कितना आगे पीछे हो सकता है, मैक्सिमम क्यू को कितना हम लोग गलत मेजर कर सकते हैं। तो देखिए हम लोग मैक्सिमम तभी आपका एरर मैक्सिमम तभी आएगा जब हम लोग इस दोनों का साइन या तो प्लस चूज करें या इस दोनों का साइन क्या चूज करें, माइनस। अब बात को समझिएगा, इस दोनों का अगर मैं साइन प्लस चूज करूं या दोनों का साइन हम क्या चूज करूंगा, मैं माइनस चूज करूंगा, उस केस में दोनों जो एरर है वो ऐड हो जाएंगे, ठीक है। दोनों एरर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएंगे। मतलब ये हुआ कि माइनस जीरो पॉइंट टू और माइनस जीरो पॉइंट थ्री, ठीक है, ये भी ऐड ही हो रहा है एक तरीके से, माइनस जीरो पॉइंट फाइव और plus zero point two plus zero point three, ये भी हो गया जीरो पॉइंट फाइव, ये भी ऐड ही हो रहा है। तो मैं यही टेक्निक यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर कि अगर आपको एरर का मैक्सिमम वैल्यू निकालना है तो हमेशा अपने अकॉर्डिंग साइन आप चूज करते हैं और आपका एम होता है मैक्सिमम एरर निकालना। तो इस केस में मैं फाइनली क्या लिखने वाला हूँ कि अगर आपको डेल्टा क्यू चाहिए, अगर आपको क्यू में एरर चाहिए तो मैं बोलूँगा कि आप डेल्टा क्यू का वैल्यू लिखो, क्यू में जो एरर है उसको लिखो फिर से प्लस माइनस जो आएगा, मतलब ज़्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है, वो हो सकता है delta A plus delta B, ठीक है। तो अगर ये प्लस हो फार्मूले, फार्मूले में आपके पास ए प्लस बी हो या ए माइनस बी हो, दोनों केस में जो एरर होते हैं हमेशा ऐड होते हैं। सॉरी यहाँ पर मैंने गलती लिखा है, यहाँ पर मैं इसको प्लस कर देता हूँ, ठीक है। तो डेल्टा ए प्लस क्या डेल्टा बी, तो आइदर आपका प्लस हो या यहाँ हो माइनस, दोनों के केस में इसको वही प्लस माइनस दे सकता हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, मैं प्लस माइनस लास्ट में ऐड कर लूँगा, ठीक है। तो जो डेल्टा की जो एरर होगा वो हमेशा हम लोग का क्या होता है, ऐड होता है, ठीक है। प्लस माइनस साइन में इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि जब मैं लिखूँ यहाँ पर क्यू की वैल्यू तो इसको प्लस और माइनस दोनों साइन के साथ पुट करूँ, ठीक है। चलिए, तो ये बात तो आप ध्यान रखिएगा। चलिए हम लोग आते हैं नेक्स्ट फार्मूले पे। अब इन सारे फार्मूले को फटाफट लिखते हैं हम लोग। एक बात में ध्यान रखेंगे कि हम लोग को एरर हमेशा मैक्सिमम निकालने की कोशिश की जाती है, और अगर आपको एरर मैक्सिमम चाहिए तो हमेशा एरर्स को ऐड ही करना होगा। चलिए, तो अगर फार्मूला इस टाइप से हो तो इसमें हम लोग बोलते क्या है कि जो डेल्टा क्यू की जो वैल्यू हो जाएगी वो के कांस्टेंट है, याद रखिएगा के क्या है, कांस्टेंट। तो उस केस में हो जाता है के times of delta A plus delta B, ठीक है। मैं प्लस माइनस साइन यहाँ पर इसका कहने का मतलब हुआ कि आइदर आप प्लस साइन रखो या माइनस साइन, दोनों एडिशन में हो या दोनों सब्ट्रैक्शन में एक दूसरे के साथ, दोनों केस में एरर ऐड ही होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका प्रोडक्ट फॉर्म आ गया। तो प्रोडक्ट फॉर्म में फार्मूला थोड़ा अलग होता है। इसमें हम लोग बोलते हैं क्या, आपके पास फार्मूला होता है delta Q by Q is equal to delta A by A plus delta B by B. आप एक बात को ध्यान रखें, यहाँ पर हम लोग जो कैलकुलेशन करेंगे ये फ्रैक्शनल एरर का करेंगे। ये स, ये सब चीज़ें क्या है, फ्रैक्शनल एरर है।
और अभी तक जो फार्मूले तीन तक आ रहे हैं हम लोग, ये सब एरर हैं, एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। तो फ्रैक्शनल एरर को हम लोग अगर एरर में एरर में अगर उसकी वैल्यू को डिवाइड करते हैं तो आपको हमेशा फ्रैक्शनल एरर नि, निकलता है। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो याद रखेंगे जब भी आपका मल्टीप्लिकेशन में होगा तो आपका फ्रैक्शनल एरर ऐड होंगे, और जब भी आपका एडिशन सब्ट्रैक्शन में होंगे क्वांटिटी तो आपका एरर्स ऐड होंगे, जैसे कि यहाँ पर ऐड हुआ है फर्स्ट वाले में, सेकंड वाले में या थर्ड वाले में। एक बात और कि जो फार्मूले फ्रैक्शनल एरर के हैं वही फार्मूले परसेंटेज एरर के हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप दोनों साइड हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हो, पूरे में अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हो तो आपका जो लेफ्ट हैंड साइड में हो जाएगा परसेंटेज एरर इन क्यू, इस साइड हो जाएगा परसेंटेज एरर इन ए, इस साइड इसके साथ हो जाएगा परसेंटेज एरर इन बी। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे बिल्कुल। तो जो भी मैं फ्रैक्शनल एरर के साथ जो फार्मूला यूज करने वाला हूँ वही मैं फार्मूला यूज करूँगा किसके साथ, परसेंटेज एरर के साथ, ठीक है। चलिए इस इसकी बात करें तो है तो ये डिवीजन में, लेकिन मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि आपका जो है हमेशा एरर ऐड ही होता है। तो अगर मल्टीप्लिकेशन है तो ऐड हो रहा है, तो ऐसा नहीं कि डिवीजन है तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। इसमें भी मैं एक ही फॉर्मूला लिखूंगा, delta A by A plus delta B by B, क्योंकि हम लोग का एम होता है मैक्सिमम एरर कैलकुलेट करने के फॉर्मूले से। चलिए इसको हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे delta Q by Q is equal to N times, जो पावर होते हैं मल्टीप्लाई होते हैं, और ये फार्मूला होता है सब सारा फ्रैक्शनल एरर है, ये भी फ्रैक्शनल एरर है। इसके साथ अगर बात करें तो इसके साथ हाँ एक बात और ध्यान रखिए कि यहाँ पर भी अगर के टाइम्स हो, मल्टीप्लिकेशन हो, तो ये फार्मूला सेम ही रहेगा, जो कि यहाँ आने वाला है क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सेवन में, फार्मूला नंबर सेवन में। तो यहाँ भी हम लोग लिखेंगे delta Q by Q is equal to K. इस केस में जब भी मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में हो या पावर फॉर्म में हो तो के कांस्टेंट नहीं आता है, वो आता है तभी जब आपका एडिशन सब्ट्रैक्शन, जैसे कि ऑप्शन नंबर थर्ड में है, तो उसी केस में आता है हम लोग का। तो मैं यहाँ लिखूंगा delta Q by Q is equal to still N times of delta A by A, ठीक है। Means the formula number second, sixth and seventh both will be same, ठीक है, अगर हम लोग कांस्टेंट मल्टीप्लाई भी करेंगे तो। इसके साथ अगर बात करें हम लोग तो यहाँ पर हम लिखते हैं delta Q by Q is equal to N times of delta A by A plus M times of delta B by B. एक बात को आप और ध्यान रखें, ये फार्मूला हो या यही फार्मूला आपका होगा A to the power N by B to the power M का भी। भले यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है ऊपर वाले केस में पावर प्लस एम है, यहाँ पर सेकंड वाले में क्या बोलते हैं पावर माइनस एम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं यहाँ माइनस पुट करूँगा। क्यों नहीं पुट करूँगा? क्योंकि मुझे एरर को मैक्सिमम करना है, तो मैं एरर को हमेशा ऐड ही करूँगा। इस बात को आप समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं एग्जाम्पल से समझाऊंगा। ये जो है आपका नेक्स्ट फार्मूला है जो कि लास्ट है हम लोग का, उसमें हम लोग का जो फार्मूला है वो होता है delta Q by Q is equal to delta Q by Q square, sorry delta A by A square plus delta B by B square. तो ये आपका हो गया फार्मूला अगर ऐसे में हो। इसको हम लोग यूज कब करते हैं, तो ये रेजिस्टेंस के पैरेलल कॉम्बिनेशन और मिरर एंड लेंसेज यू और भी के बीच यूज होता है, ठीक है। उस केस में हम लोग का ऐसा फार्मूला। तो जो भी आपको फार्मूला दिया गया है आपका physics में क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए दिए गए हैं। एक बात और कि यहाँ प्लस साइन हो या माइनस साइन हो, दोनों केस में यहाँ पर जो साइन है प्लस ही रहेगा, क्योंकि एरर को मैक्सिमाइज करना है। चलिए तो हम लोग आते हैं क्वेश्चंस पे। क्वेश्चंस फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि if side of a rectangle are, जो लेंथ है विड्थ है दिए गए हैं, फाइंड एरर इन पेरीमीटर। तो आपका इस तरह से सारे क्वेश्चन को कैलकुलेट करना है। चलिए हम लोग क्वेश्चन पढ़ने में टाइम नहीं वेस्ट करते, आप क्वेश्चन को पढ़ सकते हो, मैं सोल्यूशन करता हूँ। तो पेरीमीटर, तो सबसे पहले पेरीमीटर का जो फार्मूला होता होता है two times of sides A plus B होता है, या एल प्लस विड्थ, बात बराबर है, ठीक है। Two times of L plus क्या होगा, बी होगा। तो अगर मैं बात करूँ तो फार्मूला नंबर आपका कौन सा यहाँ वैलिड है, तो फार्मूला नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ, फार्मूला नंबर थर्ड यहाँ पर चलेगा, ठीक है। फार्मूला जो थर्ड है उसको हम लोग यहाँ पर मेंशन करने वाले हैं। तो इसको अगर हम फॉलो करें तो यहाँ पर मैं लिखूंगा two times of delta P will be equal to two times of delta L plus delta B, ठीक है। तो जाएगा two times of delta is basically zero point one and delta P is also zero point one, so it will zero point four. तो हो गया एरर इन पेरीमीटर, ठीक है। परसेंटेज एरर इन पेरीमीटर निकालना है, तो परसेंटेज एरर, तो एरर तो निकल चुका है, परसेंटेज निकालने के लिए हम लोग क्या करना होगा, पहले पेरीमीटर को कैलकुलेट करना होगा। तो पेरीमीटर का हम लोग वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, two times of L plus B जो आपका है, तो लिखेंगे टू टाइम्स ऑफ लेंथ कितना है, एग्जैक्ट वैल्यू है फाइव पॉइंट जीरो, आप फाइव पॉइंट जीरो लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Ten point zero, ten point zero ये हो जाएगा थर्टी, ठीक है। तो अगर आपसे मैं बोलूँ कि परसेंटेज एरर इन पेरीमीटर जो होगा वो वैल्यू हो जाएगी कितनी, वो हो जाएगी delta P by P into hundred, ये होता आपका होता है फार्मूला। तो zero point four by thirty into hundred, इसको आप अगर कैलकुलेट करोगे तो आ जाएगा फोर्टी बाई थ्री, जो कि काफ़ी हाई है, इतना ज़्यादा होना नहीं चाहिए, मैं कैलकुलेशन को इजी करने के लिए ले रखा है। तो हो जाएगा थर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट, जो कि हाई है, एक्चुअली इतना होना नहीं चाहिए इन जनरल एरर। कोई दिक्कत नहीं, मैं बस कैलकुलेशन को आप आसान करने के लिए मैंने ले रखा है। परसेंटेज एरर थर्ड जो है उसमें है परसेंटेज एरर इन एरिया। तो सबसे पहले एरिया का जो फार्मूला लिख लेते हैं होता है length into width, L into B.
ठीक है, तो ये प्रोडक्ट फार्मूला है। अब प्रोडक्ट फार्मूला है तो हम लोग कहाँ ऐसा फार्मूला मिलेगा, जो भी फार्मूले पूरे physics में यूज करने हैं वो लिखा हुआ है आपका। Option number four, formula number four में यूज करने वाला हूँ। और इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें डायरेक्ट जो कैलकुलेट कैलकुलेट होता है वो फ्रैक्शनल एरर कैलकुलेट होता है। वो क्या कैलकुलेट होता है, फ्रैक्शनल। तो मैं फार्मूला उसका लिखने वाला हूँ। फार्मूला जो हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा delta A by A is equal to delta L by L plus delta B by B. ठीक है, चलिए तो आपका हो जाएगा, इसको हम लोग पुट कर देते हैं फटाफट। तो delta L by L zero point one by five plus zero point one by ten. ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका डेल्टा ए बाई ए की वैल्यू। लेकिन मुझे कैलकुलेट करना है परसेंटेज एरर इन पेरीमीटर, जिसमें हम लोग को निकालना है basically delta A by A into hundred की वैल्यू। तो आप जो भी वैल्यू है उसको हंड्रेड से ऐड कर दिए। चलिए एलसीएम आप फटाफट लेकर हम लोग हंड्रेड से ऐड कर देते हैं। एलसीएम आपका हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा zero point two plus zero point one into आप हंड्रेड कर दीजिए। इसको आप डिवाइड किए तो आ जाएगा आपका टेन, और होप इस केस में कैलकुलेशन सही है और थ्री परसेंट सही है ये वैल्यू। ठीक है, इतना बड़ा हो सकता है आपका एरर। चलिए अब हम लोग बात करते हैं एरर इन एरिया। देखिए अब हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया परसेंटेज एरर और आपको कैलकुलेट करना है अब एरर। याद रखिए क्वेश्चंस का पैटर्न देखिए, जो फर्स्ट केस में है, मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है पहले एरर कैलकुलेट करना है फिर परसेंटेज, और इस केस में एरिया केस में पहले परसेंटेज और फिर एरर। रीजन ये है कि फर्स्ट केस में जो फार्मूले थे उसमें एडिशन का साइन था और एडिशन में आपका फर्स्ट कैलकुलेट हो सकता है एरर। फर्स्ट आप बिना एरर को कैलकुलेट किए हुए परसेंटेज को कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। लेकिन थर्ड एंड फोर्थ में जब एरिया केस आता है तो उस केस में थर्ड केस में पहले आपको कैलकुलेट करना होगा परसेंटेज या फ्रैक्शनल एरर, फिर आप कैलकुलेट कर सकते हैं एरर को। तो फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो हम लोग को एरर कैलकुलेट करना है। तो पहले मैं एरिया को कैलकुलेट कर लूँ। एल इंटू बी हो जाएगा आपका, जो कि हो जाएगा five into ten which is fifty centimetre square. Now we already know the value of delta A by A. मैं direct delta A by A का वैल्यू उठा रहा हूँ वहाँ से, तो शायद डेल्टा ए बाई ए की वैल्यू आप यहाँ देख सकते हो। ये हंड्रेड को मल्टीप्लाई करने से पहले की बात करूँ, आप यहाँ पर डेल्टा ए बाई ए की वैल्यू देख सकते हो जो कि आ गया है ज़ीरो पॉइंट थ्री बाई टेन। तो अगर आपको चाहिए यहाँ से डेल्टा ए, मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करने जा रहा था, डेल्टा ए की वैल्यू, तो आप लिखेंगे zero point three by ten into आप लिख दीजिए इसको फिफ्टी, ये आपका कैंसिल हो जाएगा, तो हो जाएगा ये वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आपका इतना आ जाएगा एरिया में एरर। ठीक है, तो देखिए, तो अगर आपको एरिया की वैल्यू एग्जैक्ट लिखनी हो तो आप क्या लिखते हो, ट्रू वैल्यू और उसमें एरर। तो ट्रू वैल्यू कितनी है एरिया की, जो एरिया की ट्रू वैल्यू है वो आपका है फिफ्टी। ठीक है, वो आपका है फिफ्टी, तो फिफ्टी आप इसको पॉइंट जीरो लिख सकते हो। ठीक है, तो फिफ्टी पॉइंट जीरो प्लस माइनस जो इसमें एरर है 1.5। तो ये हम लोग इस तरह से कुछ एरिया लिख सकते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। लेकिन आपको बस एरर पूछा जा रहा था तो आप सिंपली वहाँ तक छोड़ सकते हो। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि if the side of a square is measured at 10.0 centimetre then find the percentage error in, uh, percentage error and error in the area. आपको परसेंटेज कैलकुलेट करना है, एरर कैलकुलेट करना है। यहाँ पर एक दिक्कत की बात यह है कि हम लोग को बस साइड दिया गया है, हम लोगों को इसमें एरर नहीं दिया गया है। तो देखिए दो बातें हैं। इस क्वेश्चन को थोड़ा और आसान करने के लिए ये मेंशन कर देता कि जो यूज़ किया गया है मीटर स्केल यूज़ किया गया है, आपका यूज़ क्या किया गया है, मीटर स्केल को यूज़ किया गया है। कैसे मैंने पता किया, तो मैंने पता किया इस लेंथ से। जो लेंथ है साइड का, एल की वैल्यू है वो 10.0 सेंटीमीटर है, और आप 10.0 सेंटीमीटर बोल रहे हो, मतलब आप मेजरमेंट यहाँ तक ले रहे हो, इसका मतलब आप कौन सा यूज़ कर रहे हैं, मीटर स्केल यूज कर रहे हैं। अगर आप वर्नियर कैलिपर यूज करते तो वही मैं लेंथ लिखता, तो ऐसे लिखता 10.00 सेंटीमीटर लिखता, क्या लिखता 10.00 सेंटीमीटर। तो इसी तरह से आपको क्वेश्चन में ट्रिक कर सकता है, तो इसलिए ये क्वेश्चन है, कैलकुलेशन आसान है, लेकिन आपको बस इन्फॉर्मेशन कुछ रखने हैं। मतलब मैं अगर बोलूँ तो इसमें जो एरर है डेल्टा एल की वैल्यू मैं डायरेक्ट बोल सकता हूँ कि मीटर स्केल का जो एरर होता है वो लीस्ट काउंट के बराबर होता है, जो कि 0.1 सेंटीमीटर। तो आपके पास वैल्यू है लेंथ की और उसमें एरर है लेंथ में, तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं परसेंटेज एरर, ठीक है। तो किसमें कैलकुलेट करना है percentage error, percentage error and error in area. तो सबसे पहले आप एरिया को जानते हो कि एल स्क्वायर होता है, तो उसमें अगर आप मैं डेल्टा ए बाई ए को बोलूँ तो ये पावर वाला मैं यूज़ करूँगा तो हो जाएगा 2 टाइम्स ऑफ डेल्टा एल बाई एल, ठीक है। तो 2 टाइम्स ऑफ, आपको परसेंटेज चाहिए ना, तो चलिए हम यहाँ तक कैलकुलेशन कर लेते हैं। 2 टाइम्स ऑफ 0.1 डिवाइडेड बाई 10, तो यह आ जाएगा आपका शायद 0.2 बाई 10, ठीक है। चलिए एक बार और करते हैं। तो अब आपको निकालना हो परसेंटेज एरर इन एरिया, तो परसेंटेज एरर इन जो एरिया बोलोगे वो बोलोगे 0.2 बाई 10 इंटू 100, ये हो जाएगा आपका 2%। ये कितना हो जाएगा 2%। अब अगर हम लोग एरर इन एरिया की बात करें तो एरर कैलकुलेट करने के लिए हम लोग को ऑलरेडी पता है कि जो एरिया की वैल्यू है वो है एल स्क्वायर, मतलब 10 का स्क्वायर की जगह तो आपका 100 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। ये कितना जाएगा 100 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अब आप डेल्टा ए बाई ए की वैल्यू जान रहे हैं, हम लोग यहाँ से देख चुके हैं डेल्टा ए बाई ए की वैल्यू। तो डेल्टा ए बाई ए की वैल्यू है 0.2 बाई 10। तो यहाँ से आप अगर डेल्टा ए की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो आपका आ जाएगा 0.2 by 10 into area which is 0.2 by 10 into area is also 100। It was just a coincidence. So आप जो बोलेंगे ये हो जाएगा आपका टू सेंटीमीटर स्क्वायर, ये कितना होगा? टू सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आपका हो जाएगा एरर इन एरिया, ठीक है, डेल्टा ए की वैल्यू। तो यहाँ पर जस्ट एक कोइंसिडेंस है कि परसेंटेज एरर और एरर दोनों एक आ रहा है, क्योंकि एरिया भी हंड्रेड ही था, एरिया भी कितना था, हंड्रेड ही था। चलिए हम लोग आगे मूव करते हैं। लिखा है कि if radius and height of cylinder as R is equal to आपका दिया है, रेडियस इतना दिया हुआ है आपका और हाइट आपका इतना दिया हुआ है, then find the percentage error in volume. तो चलिए फटाफट यूज करते हैं। वॉल्यूम जो होता है आप सिलेंडर का जानते होता है पाई आर स्क्वायर, तो pi r square into H. तो अगर आपको परसेंटेज इन वॉल्यूम चाहिए तो डेल्टा वी बाई वी की वैल्यू निकालते हैं। अब देखिए ये फार्मूला जो है इसको हम लोग कहाँ निकालेंगे, आपको अगर याद नहीं हो तो मैं आपको बता दूँ, आप इसको यहाँ से मैच करवा सकते हैं। कहाँ गया आपका formula, K times of, basically this is similar to almost formula number eight. इसमें बस आपको के की वैल्यू कांस्टेंट मल्टीप्लाई करनी है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन में के मैटर नहीं कर सक-, करता है, जैसे कि फार्मूला नंबर फाइव दिया हुआ है। के की वैल्यू तभी मेंशन होती है एरर में जब आपका दोनों टर्म एडिशन या सब्ट्रैक्शन में हो। तो मैं उसी को यूज़ करते हुए यहाँ पर बोलूँगा कि डेल्टा वी बाई वी की वैल्यू पाई में तो कुछ है नहीं, लिखेंगे two times of delta R by R plus delta H by H, ठीक है। चलिए कैलकुलेशन करते हैं। तो two times of delta R by zero point one by R is five plus delta H by H is zero point two by twenty, ठीक है। तो जगह zero point two by five plus zero point one by ten, इसको आप छोड़ दो यहाँ पर। तो हम लोग लिखने वाले हैं, सिंपल सा कैलकुलेशन है, percentage error in volume is equal to delta V by V into hundred आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब जो भी आपका यहाँ आंसर लिखा हुआ है उसमें आप हंड्रेड मल्टीप्लाई कीजिएगा। तो चलिए मैं एलसीएम फटाफट लेते चलता हूँ। तो हो जाएगा आपका शायद zero point four plus zero point one divided by ten into आप लिखिएगा हंड्रेड, जो कि आने वाला है फाइव परसेंट। तो एरर आपका कितना हो जाएगा फाइव परसेंट। ओके, चलिए हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। If two resistances are as follows, resistance आपका दिया हुआ है, then find series equivalent. Series equivalent कितना होगा, मतलब आपको basically the equivalent resistance and the error in it, वो दोनों कैलकुलेट करने हैं। और फिर आपको कैलकुलेट करना है percentage error in parallel equivalent, तो पैरेलल में परसेंटेज कितना होगा। We have quite heavy calculation here. तो चलिए हम लोग सोल्यूशन फटाफट शुरू करते हैं, इसी के लिए मैंने टाइम बचा कर रखा था और आपका डाटा भी बचेगा इससे। तो चलिए सो, अब मैं बात करता हूँ कि एरर, तो आर इक्विवेलेंट अगर मैं सीरीज की बात करूँ तो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा, या इसको मैं ऐसा करते हैं मैं आर एस नाम दे देता हूँ, ठीक है।
तो मैं अगर आर एस की बात करूँ तो आर एस की जो वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी R one plus R two. तो चलिए हम लोग इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, हो जाएगा टेन पॉइंट जीरो, लिखना जरूरी है नहीं कुछ, twenty point zero which will equal to thirty point zero, right. अब डेल्टा आर एस सीरीज में जो डेल्टा आर एस आएगा तो delta R one plus delta R two हो जाएगा। तो आप delta R one zero point two plus zero point two which is equal to zero point four. तो आप अगर आर आर एस को इक्विवेलेंट लिखोगे तो उसको हम लोग एरर प्लस उस, उसकी वैल्यू प्लस उसका एरर लिख सकते हैं, which is thirty point zero plus minus zero point four. तो इस तरह से हम लोग सीरीज इक्विवेलेंट को एग्जैक्ट लिख सकते हैं उसकी एरर और उसके एग्जैक्ट वैल्यू के साथ। सेकेंड टर्म आपका एरर रिप्रेजेंट करने वाला है, फर्स्ट टर्म आपका रिप्रेजेंट करने वाला है इक्विवेलेंट। चलिए हम लोग बात करते हैं सेकेंड पार्ट की, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। पैरेलल इक्विवेलेंट में percentage error in parallel equivalent calculate करना, तो सबसे पहले तो पैरेलल आरपी की वैल्यू जो हो जाएगी हो जाएगी one by R one plus one by R two, ठीक है। मैं पहले थोड़ा एक wait, one by R one plus one by क्या हो जाएगा आर टू। अब मैं क्या करता हूँ कि मैं थोड़ा पैरेलल इक्विवेलेंट को कैलकुलेट कर लेता हूँ कि इसकी वैल्यू आखिर कितनी आनी चाहिए। तो आनी चाहिए R one R two divided by क्या होता है R one plus R two, शायद आप इसको, आपने इसको टेंथ क्लास में याद किया होगा। तो हो जाएगा twenty into ten divided by we have twenty plus ten which is equal to thirty, so this will be become equal to twenty by three, right. तो अब हम लोग क्या करेंगे कि अब हम लोग फार्मूला यूज करने वाले हैं। हम लोग का एम है परसेंटेज एरर कैलकुलेट करना, delta R by R into hundred को कैलकुलेट करना। तो आपने फार्मूला देखा होगा, तो इसका फार्मूला जो होता है वो जाएगा है delta R P by R P square is equal to delta R one by R one square plus delta R two by R two square. आपने हर चीज़ लिख रखा है कि डेल्टा आर वन कितना है, जो कि है जीरो पॉइंट कितना, zero point two, delta R two भी है zero point two, R one है टेन, are to है ट्वेंटी, are to क्या है ट्वेंटी। तो चलिए हम लोग वैल्यू पुट करते हैं। तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी delta R one zero point two by R one is ten square, delta R two is again zero point two and R two is basically twenty square, ठीक है। तो ये हो गया delta R P by R P square. लेकिन अगर मुझे कैलकुलेट करना है परसेंटेज एरर, तो मैं करूँगा कि delta R P by R P को ही साइड रखूँगा और एक आर पी जो है उसको राइट साइड भेज दूँगा, ठीक है। अगर मुझे बात को ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, अगर मुझे कैलकुलेट करना होता एरर, एरर मतलब डेल्टा आर पी की वैल्यू, तो उस केस में मैं यहाँ से दोनों आर पी को ले जाकर इसको भी हटाता है यहाँ से और यहाँ पर आर पी स्क्वायर भेज देता, और आर पी की वैल्यू मेरे पास ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, इसको मैं यहाँ पुट कर देता।
ठीक है। लेकिन मुझे कैलकुलेट करना है परसेंटेज एरर। तो अगर मुझे कैलकुलेट करना है परसेंटेज एरर तो उस केस में मैं एक आरपी को ही उस साइड भेजूंगा और एक आरपी को पैरेलल इक्विवेलेंट को इस साइड रखूंगा, ठीक है। तो अब इस वैल्यू में जो भी वैल्यू मेरे पास लेफ्ट साइड आ रहा है उसमें मैं अगर 100 मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरा निकलने वाला है परसेंटेज एरर। तो इसीलिए मैंने ऐसे कैलकुलेशन किया है। चलिए इसको हम लोग फटाफट कैलकुलेशन करते हैं। तो आपका शायद आप देख सकते हैं इसका कैलकुलेशन हो जाएगा 400 और ये हो जाएगा 0.8, ठीक है, प्लस ये हो जाएगा 0.2 और into what is the value of R P. R P is basically twenty by three, ठीक है। So this is the value of delta R P by R P, ठीक है। अब आपको कैलकुलेट करना है, शायद मेरे पास जगह काफ़ी है, हाँ सही है। तो अब मुझे कैलकुलेट करना है percentage error in delta R P, ठीक है। तो आपको चाहिए क्या, आपको करना है delta R P by R P into hundred निकालना है, ठीक है। तो इसमें जो भी आंसर आपके आ रहे हैं उसमें 100 मल्टीप्लाई कर दो तो ऊपर आ रहा है आपका 1.0 divided by 400 into twenty by three और इसमें मल्टीप्लाई करने वाला हूँ 100, तो ये 100 400 को कैंसिल कर देगा, ये आपका आ जाएगा 5। तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो कि इसका आ जाएगा फाइव बाई थ्री परसेंट, जो कि हो गया 1.66%, ठीक है। तो आपका आंसर है कितना, 1.66%, ओके। तो इस तरह से हम लोगों ने कैलकुलेट किया। चलिए हम लोग लास्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन दिया गया कि if a quantity Q is given as Q is this much, right, Q की जो वैल्यू है A B Q divided by C root D है, and percentage error in calculation of A B C D are 1 2 0.5 and 1%, then find percentage error in Q. अब देखिए आपके पास जो सोल्यूशन है उसमें क्यू की वैल्यू देनी दी हुई कितने, वो दी है A B Q upon C D to the power half. तो देखिए अभी तक हम लोगों ने ये तो सीख लिया होगा कि जो भी चीज़ मल्टीप्लिकेशन में हो वो एक्चुअली उसमें जो फार्मूला एप्लीकेबल होता है वो फ्रैक्शनल का एप्लीकेबल होता है या परसेंटेज का, ठीक है। तो ये सारे जो चीज़ है मल्टीप्लिकेशन, ये पावर ही मल्टीप्लिकेशन ही है। बी क्यू का मतलब हो गया बी को आप 3 बार मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो ये सारे मल्टीप्लिकेशन में एक तरीके से नीचे है डिवीजन, उसको भी हम लोग मल्टीप्लिकेशन ही बोलते हैं निगेटिव पावर के साथ। तो इसका मैं यूज़ करने वाला हूँ। आप बोलिएगा कि डेल्टा क्यू बाई क्यू जो होना चाहिए वहाँ चाहिए delta A by A plus 3 times of delta B by B, power multiply हो जाता है, प्लस भले ही सी पे पावर माइनस वन हो लेकिन मैं फिर से इसको ऐड ही करूँगा। आप रीजन जानते हो क्योंकि एरर हमेशा मैक्सिमम निकालना होता है, delta C by C plus half times of delta D by D. अब आपके पास है फ्रैक्शनल एरर का फार्मूला, लेकिन आप दोनों साइड अगर 100 से मल्टीप्लाई करते हो तो बेसिकली आपका जो फार्मूला बनने वाला है वो होने वाला है किसका? परसेंटेज का। और परसेंटेज एरर दिए गए हैं तो मैं अगर बोलूँ तो परसेंटेज एरर इन आपको अगर डेल्टा क्यू निकालना हो, क्यू में अगर परसेंटेज एरर निकालना हो तो आप सारे परसेंटेज एरर दिए गए हैं वो ऐड करते हो इसको। तो ए में परसेंटेज एरर कितना है? One percent plus three times और बी में कितना है? टू परसेंट, कुछ ज़्यादा ही हो गया। प्लस सी में परसेंटेज एरर कितना है? जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है, प्लस डी में कितना है? Half times of one percent, जो कि जीरो पॉइंट फाइव होगा। तो इसकी अगर आप वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो वैल्यू कितनी आएगी? तो six and one seven and one eight percent, eight percent, कुछ ज़्यादा एरर है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, तो आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्लास में मैं कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ आऊँगा, और तब तक के लिए bye bye and take care.